Hello friends, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपको सिखाऊंगी डेली यूज़ के English sentences जो आप बच्चों के साथ यूज़ कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। हमारा पहला सेंटेंस है, पालथी मारकर बैठो। पालथी मारकर बैठो। Sit cross legged. Sit cross legged. अगला सेंटेंस है हमारा, अपने कपड़े पहन लो। Put on your clothes. यहाँ पे पुट ऑन योर क्लोथ्स और वियर योर क्लोथ्स। तुम्हारे दोस्त कौन कौन है? Who all are your friends. Who all are your friends. चलो स्कूल के लिए तैयार होते हैं। Let's get ready for school. Let's get ready for school. अपने जूते यहाँ उतारो। Take off your shoes here. Take off your shoes here. इसकी प्रोनाउंसिएशन हेयर नहीं होती, हियर होती है। ओके, अगला सेंटेंस है, अपने हाथ तौलिए से पोंछ लो। Wipe your hands with a towel. Wipe your hands with a towel. क्या तकलीफ है तुम्हें? व्हाट्स रॉन्ग विद यू। यानी कि जब आप किसी को कहना चाहते हो, बच्चा आपको बार बार तंग कर रहा है, तो आप कह सकते हो क्या तकलीफ है तुम्हें, व्हाट्स रॉन्ग विद यू। आप इसे बड़ों के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। अब कई बार पेरेंट्स आपस में कहते हैं कि तुमने तो इस लड़के को सिर चढ़ा रखा है, तो कैसे बोलेंगे? You have given a long rope to this boy. You have given a long rope to this boy. अपना खाना जल्दी ख़त्म करो। Finish your food quickly. Finish your food quickly. फल खाओ, ये आपकी सेहत के लिए अच्छे अच्छे हैं। जैसे बच्चे जिद कर रहे होते हैं चॉकलेट्स वगैरह के लिए, तब आप यूज़ कर सकते हैं। Eat fruits, it is good for your health. Eat fruits, it is good for your health. बच्चे कोल्ड ड्रिंक के लिए जिद कर रहे होते हैं तो आप कह सकते हो कोल्ड ड्रिंक तो एक घूंट भी नहीं, cold drink not a sip, not a sip. इसे वापस रखो। Put it back, put it back. आंखों को अच्छे से धो लो। Wash your eyes properly. Wash your eyes properly. Bhavya ने सुसु कर दिया है। भव्या हैज वीड। यहाँ पे आप पीड भी यूज कर सकते हो, P double E D peed. P P means भी सुसु करना होता है। ओके, भव्या हैज वीड। क्या आप एक जगह नहीं बैठ सकते? यानी कि जब बच्चा बहुत शरारत कर सक, कर रहा होता है तब आप कह सकते हैं can't you sit still at one place. Can't you sit sit still at one place.
बच्चा जब मोबाइल पर खेल रहा होता है तो आप कहते हो मोबाइल पर खेलना बंद करो, stop playing games on mobile, stop playing games on mobile. अपनी चप्पलें पहनो, wear your slippers, wear your slippers. अपना कमरा साफ करो, tidy up your room, tidy up your room. अगला सेंटेंस है हमारा, मेरी गोद में आओ, come in my arms, come in my arms. कृपया मुझे गोद में ले लो, यानी कि अगर बच्चा कहता है कि मुझे गोद में ले लो तो क्या कहेगा, please hold me in your arms, please hold me in your arms. देखो ये हम यहाँ पे लैप तो होता है, जब आप बैठे होते हो तो बच्चे को गोदी में बिठाते हो तो आप लैप यूज़ करेंगे। वैसे आप क्या कहेंगे, मेरी, अगर आपको कहना है मेरी गोदी में आओ, अगर आप खड़े हुए गोद में लेते हो तब तो come in my arms, okay. अगर बच्चा कहता है कि मुझे गोद में बैठने दो, यानी कि अगर आप बैठे हुए हो आपको, तो कैसे बोलेगा, let me sit on your lap, let me sit on your lap. क्या तुम सुन रहे हो, are you listening me, are you listening me. रोना मत, डोंट क्राई, यानी कि बच्चे को आप कहते हो कि रोना मत, डोंट क्राई। मुझे सोने दो, let me sleep, let me sleep, यानी कि अगर आपको सोने नहीं दे रहा तो आप कह सकते हो लेट मी स्लीप। मुझे मत सताओ, don't annoy me, don't annoy me. मुझे तुम्हारा बैग चेक करने दो, let me check your bag, let me check your bag. खेलने जाओ लेकिन छः बजे से ऊपर नहीं होना चाहिए, यानी कि आप कह रहे हो कि छः बजे के से पहले घर आ जाना। Go to play but it shouldn't be later than six o'clock, go to play but it shouldn't be later than six o'clock. बाहर मत जाओ, ठंड है, don't go out it's cold, don't go out it's cold. इसे उठाओ और डस्टबिन में फेंको, यानी कि बच्चा डस्टबिन में कूड़े को फेंकने के बजाय इधर उधर फेंक देता है तो आप कहते हो pick it up and throw it in dustbin, pick it up and throw it in dustbin. अपने नाखून मत चबाओ, don't bite your nails, don't bite your nails. चूल्हे को हाथ मत लगाओ, don't touch the gas, don't touch the gas. क्या तुम धीरे नहीं बोलोगे या फिर क्या तुम धीरे बोलोगे, will you speak slowly, will you speak slowly. अपनी ड्रेस पर क्या गिरा लिया तुमने, what did you spill on your dress, what did you spill on your dress. Spill का मतलब होता है गिराना। शाबाश, यानी कि आप बच्चे को शाबाशी देते हो तो क्या कहेगा, good show, good show, well done, well done. ऐसी शरारत फिर ना करना, don't do such a mischief again, don't do such a mischief again. मैं आपका कहना नहीं मान सकती, यानी कि ये आप कब कहते हो, जब बच्चा कोई ऐसी जिद कर रहा है जो आपको लगता है कि सही नहीं है तो आप कहते हो I can't accept what you say, I can't accept what you say. तुमने तो मेरी नाक में दम कर रखा है, यानी कि जब बच्चा आपको बहुत तंग कर देता है तो आप कहते हो you have got on my nerves, you have got on my nerves.
बकबक मत करो, स्टॉप यापिंग, स्टॉप यापिंग। दोनों वक्त के खाने के बाद दांत साफ किया करो, brush your teeth after both the meals. Both the meals होता है, सॉरी यहाँ पे क्या होता है, both the meals. Brush your teeth after both the meals. कस के पकड़ो, मजबूती से पकड़ो, होल्ड फैमिली, होल्ड फैमिली। ये ब्रिटिश प्रोनाउंसिएशन है फैमिली। तुम सारे एक ही थाली के चट्टे बट्टे हो, यानी कि जब बच्चे एक दूसरे की कंप्लेन करते हैं तो आप कहते हो ज़्यादा शरीफ मत बनो, तुम सारे एक जैसे हो। You all are birds of a feather flock together, you all are birds of a feather flock together, यानी कि हमारा ईडियम है। तुम्हारा दोस्त पास में ही रहता है, your friend lives close by, your friend lives close by. मैं ये वाली खरीदूंगी तुम्हारे लिए, I will buy this one for you, I will buy this one for you. आपके कौन, आपको कौन से खेल पसंद है? What games do you like, what games do you like. Saksham cycle से उतरो, Saksham get off the cycle, Saksham get off the cycle. यहाँ पे गेट ऑफ का मतलब होता है उतरना, आप इसे बस वगैरह के लिए भी यूज़ कर सकते हो, यानी get off the bus. Okay, तो ये थी आज की हमारी वीडियो, आपको कैसी लगी प्लीज़ बताइए हमें कमेंट करके।